लंबे समय तक गत वर्ष से पीछे रहने के बाद गेहूँ का रकबा अब पिछले साल से आगे हो गया है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के नवीनतम साप्ताहिक आंकड़ों से पता चलता है कि चालू रबी सीजन के दौरान राष्ट्रीय स्तर पर गेहूँ का कुल उत्पादन क्षेत्र 12 जनवरी 2024 तक बढ़कर 336.95 लाख हेक्टेयर पर पहुँच गया, जो पिछले साल की समान अवधि के बिजाई क्षेत्र 335.67 लाख हेक्टेयर से 1.28 लाख हेक्टेयर अधिक है। अधिकांश राज्यों में गेहूँ की बुआई समाप्त हो चुकी है, इसलिए क्षेत्रफल में ज्यादा बदलाव होना मुश्किल है। कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक पिछले साल की तुलना में चालू रबी सीजन के दौरान गेहूँ का उत्पादन क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सत्तानवे दशमलव एक दो लाख हेक्टेयर से उछलकर एक सौ एक दशमलव चार एक लाख हेक्टेयर, मध्य प्रदेश में छियासी दशमलव तीन शून्य लाख हेक्टेयर से सुधरकर छियासी दशमलव छह छह लाख हेक्टेयर, बिहार में तेईस दशमलव सात सात लाख हेक्टेयर से बढ़कर चौबीस दशमलव सात दो लाख हेक्टेयर तथा हरियाणा में तेईस दशमलव छह सात लाख हेक्टेयर से सुधरकर तेईस दशमलव सात सात लाख हेक्टेयर पर पहुँच गया। दूसरी ओर गेहूँ का बिजाई क्षेत्र राजस्थान में उनतीस दशमलव छह सात लाख हेक्टेयर से घटकर अट्ठाईस दशमलव छह एक लाख हेक्टेयर, गुजरात में बारह दशमलव नौ शून्य लाख हेक्टेयर से गिरकर बारह दशमलव दो शून्य लाख हेक्टेयर तथा महाराष्ट्र में दस दशमलव तीन पाँच लाख हेक्टेयर से लुढ़ककर आठ दशमलव पाँच छह लाख हेक्टेयर रह गया। पंजाब में भी गेहूँ का रकबा गत वर्ष के पैंतीस दशमलव एक एक लाख हेक्टेयर से फिसलकर पैंतीस दशमलव शून्य सात लाख हेक्टेयर पर सिमट गया। इसके अलावा देश के कई अन्य राज्यों में भी सीमित क्षेत्रफल में गेहूँ की खेती होती है, जिसमें जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड, कर्नाटक तथा पश्चिम बंगाल आदि शामिल है। इन राज्यों में गेहूँ का उत्पादन क्षेत्र या तो पिछले साल के बराबर रहा या उसमें मामूली अंतर देखा गया। बिजाई की प्रक्रिया लगभग समाप्त होने के बाद अब सबका ध्यान मौसम पर केंद्रित हो गया है, जो फिलहाल कमोबेश सामान्य है। फरवरी मार्च का मौसम गेहूँ की फसल के लिए निर्यातक साबित होता है, जिस पर नजर रखना आवश्यक होगा। Bureau report, Market Times TV.